हेलो एवरिवन दिस इस नभीव कोचहर वेलकम बैक टू नभवे साइंस नोट्स के अली इन इस वीडियो आप विल टेल यू अबाउट जिम्नल स्वर्म फिध्यमस्वर्म एक वेस्यव्किलर प्लांट हैं जो की सीड़ प्रर्ड्यूस करता है कर प्लावर नहीं हैं सेकंड जिम्नल्स परम में सेकंडरी ग्रोथ होती है जिसे एन्वल रिंग बनती है सब्सक्राइब जालतर वुडी एंड ट्री लाइक होते हैं फोर्ट यह जीरोफिटिक नेचर के होते हैं फिफ्ट एंड लास्ट करेक्टर इस मेल एंड फिमेल दोनों कौन्स को परड्यूस करता है सेकंड टॉपिक शेप, साइज एंड हैबिटेज फिस्ट मुस्टली जिम्नल्स परम एवर ग्रीन होते हैं सेकंड यह पहाडो और तराई दोनों जगा पर मिलते हैं फिफ्ट इनकी स्टम एरेक्ट एंड ब्रांच्ट होती है फिफ्ट टॉपिक रिप्रड़क्शन जिम्नल्स परड्यूस बोट मेल एंड फिमेल गमीटोफाइट और सेपरेट कौन्स फिमेल कौन और बिगर देन मेल कौन इनमें रिप्रड़क्शन टू टाइप के होते हैं ए वेजटेटिब रिप्रड़क्शन बी सेक्शूल रिप्रड़क्शन यह एडवेजटेटिब रिप्रड़क्शन यह एडवेंटेशियस गर्ट के त्रू होता है फॉर अग्जम्पल साइकस पी, Sexual Reproduction Gymnasium Heterosporos होते हैं और Sexual Reproduction U-Gamish Type का होता है आम तोर पे Cones Unisexual होते हैं पर कुछ Numbers Bisexual होते हैं For example, X-ray Docks First Point, Male Cone Male Cone बहुत सारे Microsporo Files से मिलके बने होते हैं यह Central Access पे आरेंज होते हैं Microspore, Microspore Engem के अंदर डवलप होते हैं Within the Microspore Engem Cells Known as Microsporocytes Divided by Meiosis to Produce Spore Haploid Microspore Meiosis Microspore Mother Cells में होता है जिससे Haploid Fallen Grain यानि की Male Gametophyte Developed होता है Second Point, Female Cone Female Cone Megasporophyte से बनता है Female Cone में Megasporo Mother Cells Megasporangium में प्रेजन होती है Ovule are necked or not enclosed inside the ovary because ovary wall is absent Megaspor Mother Cells Meiosis के बाद 4 Haploid Megasporar produce करती है 3 Megasporre degenerate हो जाती है और एक functional Megasporre बनता है Second, इनकी कुछ species medicinal use में आती है Third, Pinus को भी ornamental use में लाया जाता है Fourth, देवदार भारत में पाया जाने वाला सबसे solid timber बनाने के काम आता है Fifth, Pinus की कुछ species pesticides बनाने में यूस होती है Sixth, Gymnosperm के बहुत से plant paper industry में यूस होते हैं Fifth, Topic similarity with Angiosperm First, Main plant body is sporophytic होती है Differentiated into root, stem and leaves Second, Plant, tree and shrub-like होते हैं Third, Heterosporous होते हैं और produce gametophytes Fourth, Formation of seeds from ovule Fifth, Gymnosperm and कुछ Angiosperm का pollination सेम होता है Thank you for watching, if you like this video, like, share, comment and subscribe Thank you